जो मार्केट में डाउन ट्रेंड आया है, इसको किस तरह से ट्रेड प्लान एग्जीक्यूट करके हम लोग कैच कर सकते हैं। और ये बहुत आसान है, मैं आपको बताऊँ। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि किसी भी सेलर का 60 परसेंट काट दीजिए या किसी भी बायर का 60 परसेंट फिफ्टी परसेंट काट दीजिए। सबसे पहले तीन लेवल्स होते हैं। किसी भी सेलर या बायर की टोटल क्वांटिटी का 38 परसेंट काट देना। दूसरा लेवल होता है किसी भी सेलर या बायर को 50 परसेंट आधा काट देना। और तीसरा लेवल होता है किसी सेलर या बायर को 60 परसेंट काट देना। 61.8 होता है लेवल, ठीक है। 0.618 भी Fibonacci में आपको दिखता है। ये जो तीन लेवल आपकी मैं बात कर रहा हूँ ना, इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं। कैसे? देखिए, जब भी प्राइस आप देख रहे हैं, ठीक है, तो जहाँ से जहाँ तक चल के गया, कोई भाव 100 से चलकर गया 120 तक, तो ये जो 20 पॉइंट्स का मोमेंटम है ना, ये मेरे लिए 100 परसेंट के इक्वल है, 100 प्रतिशत के बराबर है। अगर कोई भी, अब इसका आधा कितना हुआ, दस रुपया, मगर इसका मतलब हुआ अगर प्राइस कभी भी अब 110 के नीचे ट्रेड किया तो जितना बायर ने खरीदा था सेलर ने उसका आधा से ज़्यादा बेच दिया है, हाफ क्वांटिटी से ज़्यादा बिकवाली कर दी। इसका मतलब है जो सेलर का हाफ क्वांटिटी से ज़्यादा बेच सकता है, अब वो 10 परसेंट एक्स्ट्रा, ग्यारह बारह परसेंट एक्स्ट्रा और बेच सकता है, तो 61.8 तक आता है। अगर किसी सेलर का 61.8 साठ प्रतिशत से अधिक अधिक बेच दीजिए पूरी खरीदारी का, 20 परसेंट आपने बीस रुपये खरीदा, 100 परसेंट हुआ। अगर 60 परसेंट से ज़्यादा बेच दिया जाए, इसका मतलब हुआ बारह रुपये से ज़्यादा की बिकवाली, 120 से गिरकर भाव 108 के नीचे ट्रेड करने लगे और वहाँ उसके लो ब्रेक कर दे, तो समझिए अब ये भाव पूरा 100 परसेंट तक दोबारा 100 लौट कर आएगा। ये लेवल होते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, इंट्राडे ट्रेडर के लिए मैं कहता हूँ पिछले तीन दिन के प्राइस एक्शन को ध्यान दीजिए। पिछले तीन दिन में जो कॉन्सेप्ट ट्रेड किए गए, पिछले तीन दिन के बायर सेलर, यही आपके लिए महत्वपूर्ण है। पिछले तीन दिन में जो प्राइस एक्शन काम कर रहा है ना, वही आगे दोबारा बिल्ड होने की कंडीशन बनती है, सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। वही रिसेंट बायर सेलर बाजार में एक्टिव रहते हैं जो कल खरीदारी करके गए या कल बिकवाली करके गए। तो पिछले तीन सेशंस के खरीदार और बिकवाल को हम लोग पकड़ कर रखते हैं। तो अगर पिछले तीन सेशंस के हाई और लो मार्क कर लीजिए, तो मेरे लिए ये जीरो है और ये हंड्रेड है। तो जितना हाई से लो चल कर गया होगा बाजार, अगर उसका 50 परसेंट काट दिया तो शॉर्ट करेंगे, 60 परसेंट काट दिया तो बाकी का मोमेंटम 40 परसेंट वो मेरा है, वहाँ शॉर्ट करेंगे। तो देखिए मैं आपको दिखाऊं, ये पिछले तीन सेशंस के लो लग गए। आज के सेशन को हटा दीजिए, मैं बड़े टाइम फ्रेम पर आ जाता हूँ थोड़ा, जो आपको देखने में आसानी। देखिए आज के सेशन की शुरुआत हुई है सवा नौ की कैंडल, पहली ये दिखती है आपको, ये कैंडल देख रहे हैं, ये फर्स्ट कैंडल है, ठीक है। तो जब ये आपको पहली कैंडल दिख रही है तो इस कैंडल से शुरुआत हुई आज की। इसके पहले का सेशन ये, इसके पहले का सेशन ये, और इसके पहले का सेशन ये। तो तीन दिन सेशन के अगर आप हाई निकालना चाहें तो ये तीन सेशन के हाई हैं और ये तीन सेशन के लो थे।
तो मेरे, मैंने क्या कहा, इस लो से हाई तक अगर हम प्लॉट करेंगे, बात क्लियर हुई? तो पहला क्लिक यहाँ करना है और दूसरा क्लिक, तो 100 परसेंट मोमेंटम को हमने देख लिया। तो प्राइस ने क्या किया, पहले पॉइंट फाइव का लेवल उन्नीस सात सौ पचास के भाव को यहाँ काट दिया। यहाँ जैसे ही काटा तो प्राइस देखिए इंस्टेंट साठ प्रतिशत के आसपास चल के आया। यहाँ पे बायर ने अपनी आखिरी कोशिश की कि प्राइस को कैसे भी बचा लिया जाए, सेलर ने सिक्सटी परसेंट क्वांटिटी बेच दी है। जैसे ही उसने कोशिश की तो पचास परसेंट के आसपास जो पिछली बार उसने बेचा था वहीं से दोबारा बेच दिया। अब जो टारगेट बनेगा वो मैंने कहा हंड्रेड परसेंट, जहाँ से चल के गया वहाँ तक। तो आप यहाँ पे गौर कीजिए, आपको देखने को मिलेगा लगभग लगभग हम लोग उन्नीस छः सौ उनसठ को टच करके गए और ये है उन्नीस छः सौ पचास का लेवल, सिर्फ नौ पॉइंट दूर रह गए। तो पूरी तरह से अगर यहाँ शॉर्ट करना है तो पूरा प्राइस, इसके बाद इसको रिटेस्ट करके प्राइस पूरी तरह से गिरता है। बात क्लियर हुई? तो फिबोनाची का यूज आप किसी भी तरह का इंट्राडे मार्केट में बहुत अच्छे से डेली हमारे ट्रेडर्स इस तरह के प्रॉफिट बुक करते हैं फिबोनाची को यूज करके। ये बहुत सिंपल प्राइस एक्शन सेटअप होते हैं, बस आपको इनको जानना होता है, इनके बेसिक्स से जुड़ना होता है कि किस तरह ये काम कर रहे हैं। इस तरह के बहुत सारे आप लोग मूविंग एवरेज को यूज़ करना ही नहीं जानते हैं, किस तरह से औसत को यूज़ करना है, उसका काम क्या है, उपयोग कैसे करना है। जब तक उसको सीखेंगे नहीं तब तक यूज़ कर ही नहीं पाएंगे, आप उसके बेस से नहीं जुड़ेंगे, आपका आधार नहीं क्लियर है। ठीक है, तो इस तरह से आप कभी भी ट्रेड को प्लान, इस आज के हमारे ट्रेडर्स ने सभी मोमेंटम कैच किए, यहाँ पे शॉर्ट किए थे, आईटीएम ट्रेड से स्ट्राइक प्राइस शॉर्ट किए थे। आप भी आसानी से इस तरह से प्लान कर सकते हैं। चलिए ठीक है, थैंक यू.